यानी कि मेरे कहने का मतलब है संपूर्ण तरीके से RSS आपका एक व्यक्तित्व निर्माण का कार्य करता है। जहाँ पे शिक्षा की कमी है, लोगों को शिक्षित करने का काम करती है। RSS और पीएफआई में अंतर ये है कि पीएफआई देश तोड़ने की बात करती है। पी पीएफआई में वो लोग हैं जो कभी सिम्मी के एक्टिविस्ट हुआ करते थे और सिम्मी के एक्टिविस्ट मोस्टली जो हैं आतंकवाद में घिरे रहे, आतंकवाद में उनके ऊपर केस दर्ज हुआ और वो जेलों में लगातार बंद रहे। पीएफआई भारत में सौहार्द को ख़राब करने का काम करता है, भाईचारा में डिफरेंसेस पैदा करता है और भारत की जो गंगा जमुनी संस्कृति है उस पर प्रहार करता है। किसी धर्म ने अलगाव की बात कर, नहीं करी, नफ़रत की बात नहीं करी, हाँ, एक दूसरे को के ऊपर दुश्मनी की बात नहीं करी।
नमस्कार, मैं हूं प्रफुल्ल और आप देख रहे हैं Sky News Global. और हमारे साथ बातचीत करने के लिए मौजूद हैं बीजेपी के राष्ट्रीय प्रवक्ता यासिर जिलानी साहब। बातचीत तो खैर लंबी नहीं करेंगे आपसे, लेकिन सवाल पहला हमारा, बिहार में दो पीएफआई के कार्यकर्ताओं की गिरफ्तारी होती है, उसके बाद एसएसपी का बयान आता है कि RSS जो ट्रेनिंग करती है वही ट्रेनिंग पीएफआई कर रही है, तो इसमें गलत कहाँ है? और उसके बाद एक तरह से सियासी भूचाल मच जाता है उस बयान को लेकर।
नहीं नहीं, देखो आ, सियासी भूचाल तब मचता है जब आप प्रशासनिक अधिकारी हैं और जो यूपीएससी का कोड होता है अपनी सर्विसेज के लिए, उसमें अपने अधिकारी को के लिए एक दिशा निर्देश होती है। उस दिशा निर्देश में ये कहा जाता है कि आप किसी भी पॉलिटिकल एक्टिविज़म नहीं कर सकते हैं, उस पर बयान नहीं दे सकते हैं। आपका जो कार्य क्षेत्र है उस अधिकार के तहत तहत अपने का, किए हुए कार्य के ऊपर जो भी टिप्पणी करना है करिए। आप किस संदर्भ में क्या बोलना है ये आपके पास कोड ऑफ कंडक्ट संविधान के अकॉर्डिंग दिया गया है, आपको ये बोलने की ज़रूरत ही नहीं। और आप किससे कंपैरिजन कर रहे हैं? RSS जैसी विश्व की एक ऐसी संगठना संगठन जो समाज को के अंदर समरसता लाने की बात करती है, जो समाज में सभी वर्गों को सम्मानित करती है, जो जहाँ पे शिक्षा की कमी है लोगों को शिक्षित करने का काम करती है। अगर चिकित्सालय नहीं है और स्वास्थ्य की व्यवस्था ठीक नहीं है वहाँ पे उसको दुरुस्त करती है। यानी कि मेरे कहने का मतलब है संपूर्ण तरीके से RSS आपका एक व्यक्तित्व निर्माण का कार्य करता है।
तो तेजस्वी का भी आता है, उसके बाद में बीजेपी और जदयू में भी देखा जाता है थोड़ी बहुत अनबन हो जाती है। तेजस्वी का कहना है कि उसने जो एसएसपी मानवजीत सिंह जो है ढिल्लो है, उन्होंने गलत कहाँ कहा? जो बजरंग दल या जो भी मतलब RSS की जो आप उनकी ट्रेनिंग देखेंगे तो वही ट्रेनिंग सीएफआई या पीएफआई करती है, तो इसमें डिफरेंटेज कहाँ है और उन्होंने गलत क्या बोला है?
पहले तो तेजस्वी यादव को ये आ, आ, अपने आप को सही करना पड़ेगा कि वो जो आ, देख के आ, पढ़ते हैं उसको भी वो ठीक से नहीं पढ़ पाते हैं, तो वो RSS को समझने के लिए उन्हें शाखा आने की ज़रूरत है। RSS और पीएफआई में अंतर ये है कि पीएफआई देश तोड़ने की बात करती है। पी पीएफआई में वो लोग हैं जो कभी सिम्मी के एक्टिविस्ट हुआ करते थे और सिम्मी के एक्टिविस्ट मोस्टली जो हैं आतंकवाद में घिरे रहे, आतंकवाद में उनके ऊपर केस दर्ज हुआ और वो जेलों में लगातार बंद रहे। पीएफआई भारत में सौहार्द को ख़राब करने का काम करता है, भाईचारा में डिफरेंसेस पैदा करता है और भारत की जो गंगा जमुनी संस्कृति है उस पर प्रहार करता है। RSS का जब से RSS बना है ऑलमोस्ट सौ साल से ज़्यादा हो गया, कम से कम उस इतिहास को एक बार तेजस्वी यादव को पढ़ना चाहिए और अगर नहीं पढ़ा है तो कम से कम RSS के हमारे यहाँ एक व्यवस्था होती है, ज़िला कारवां होते हैं, ज़िला के अधिकारी होते हैं, उन्हीं से मिले, वही कुछ उनका उनके ज्ञान को वर्धन करेंगे और RSS की सोच उनकी बदल जाएगी।
आप RSS की समरसता की बात कर रहे हैं, राष्ट्रवाद की, भाईचारे की बात कर रहे हैं, लेकिन आप यासिर जिलानी नाम है आपका। एक तरह से देखा जाए तो अल्पसंख्यक समुदाय के जहन में यह बात बैठा दी जाती है कि RSS आपके लिए ठीक नहीं है और RSS जो कर रही है आपके विरोध कर रही है, आपके खिलाफ काम कर रही है।
देखो, RSS में जब हम लोगों ने देखा, हम हम तो RSS से डायरेक्ट पहले नहीं जुड़े और उनको आ, समझने की कोशिश करी। RSS को जब समझने की कोशिश करी, उनको किताबों में पढ़ा, उनको देखा, तो उनके अंदर जो क्रिस्टल की तरह क्लियर चीज़ें हैं, उन्होंने जो उनके संगठन में जाता है वो जाति, धर्म, पंथ, समुदाय से अलग होके काम करता है। वहाँ पे किसी तरह की भड़काने की, नफ़रत की, अलगाव की बात नहीं कही जाती है। तो मैं यासिर जिलानी होते, मेरा नाम होते हुए मैंने तो कभी मुझसे ये नहीं पूछा कि आप किस धर्म से हैं, और जबकि मैं प्रैक्टिसिंग भारत का भारतीय मुसलमान हूँ, अपने संविधान पे जितना मुझे यकीन है उतने ही मेरे कुरान, मेरे हदीस, मेरे शरिया, मेरे फ़क़ा और जितनी भी इस तरह की चीज़ें आई हैं जो एक मुकम्मल इस मुसलमान को जाननी चाहिए, वो जानने की कोशिश करी। मैंने जब जामिया मिलिया इस्लामिया में मेरी एजुकेशन चल रही थी तो मैंने अगर हिंदुज़म, सिखिज़म और जैनिज़्म और क्रिश्चियनिटी पढ़ी तो साथ साथ में मैंने इस्लामियात का एक सब्जेक्ट था हमारे, जब हम लोग ग्रेजुएशन कर रहे थे उस वक्त कंपलसरी कुछ चीज़ें करनी होती थी, उसमें इस्लामियात को भी पढ़ा। लेकिन जब मैंने पढ़ा तो धर्म हमारा कोई भी हो हिंदुस्तान का, किसी धर्म ने अलगाव की बात कर, नहीं करी, नफ़रत की बात नहीं करी, हाँ, एक दूसरे को के ऊपर दुश्मनी की बात नहीं करी, सबने शांति की बात करी। हिंदू सनातन की तो इतनी जी
आपका एक ट्वीट में देख रहा था कि अगर RSS को जानना है तो आप RSS की शाखा में जाएं, लेकिन दूसरा पहलू ये भी है कि RSS की शाखा में जाएं कैसे, उसमें तो जाने के लिए जगह नहीं है, और जाओ तो तृष्णा और घृणा के नज़रों से देखा
नहीं, ये किसने कह दिया? ये भी एक भ्रम है, ये भी एक बहुत बड़ी मिथ पैदा कर रखा है लोगों ने। जब आप सुबह में जो उनकी एक अर्ली मॉर्निंग जो कहते हैं कि हम स्वास्थ्य भी अच्छा हमारा हो जाता है जब हम सुबह उठते हैं, तो जब से हम लोग अगर आप कोशिश करेंगे तो वहाँ के जो प्रमुख होते हैं उनसे संपर्क करेंगे तो वो आपको बुलाएंगे और बहुत प्यार से आपको डील करेंगे। घृणा कहाँ से? इंसान इंसान से घृणा करने की कौन सिखाता
कहते हैं मुसलमानों के मुसलमानों के प्रति उनका रवैया ठीक नहीं होता, हमेशा तोड़ने की बात होती है, जोड़ने की नहीं।
किस तो भाई तुम अच्छे पत्रकार हो, पत्रकारिता अच्छे से सीखी है, पढ़ाई भी करी है, तुम भी सारे समुदाय के साथ रहते हो, कहीं कोई इस तरह की बात, और ज़रूर मुझे यकीन है कि शाखा और जो RSS के लोग हैं उनसे भी संपर्क होगा, तो मुझे तो नहीं लगता है कि किसी ने कोई घृणा की बात करी, नफ़रत की बात करी और कहीं पे भी किसी तरह की ये बात हो कि हमारे सौहार्द को, हमारे भाईचारा पे प्रहार करने की RSS ने बात करी। RSS ने तो सबको सम्मानित करने की बात करी। RSS आज एक ऐसा संगठन है जो आदिवासियों के लिए आदिवासी क्षेत्र में काम कर रहा है, मजदूर भाइयों के लिए मजदूर क्षेत्र में काम कर रहा है, किसान भाइयों के उत्थान के लिए किसान क्षेत्र में कार्य कर रहा है, अल्पसंख्यक वर्ग के उत्थान के लिए अल्पसंख्यक के लोगों के कल्याण के लिए उनके बीच में जाके काम कर रहा है। तो ये एक व्यवस्था जो बनी है, उसके बाद आप RSS के ऊपर अगर इस तरह की टीका टिप्पणी करेंगे तो मैं कहूँगा कि शाखा जाइए और समझिए, किताबें पढ़िए, जो बड़े बड़े महानुभावों ने किताबें RSS के लिए लिखी हैं उसको पढ़ने की कोशिश करिए।
एक और ट्वीट था कि देश में पहले ऐसे प्रधानमंत्री आए जो सबके लिए घर बनवा रहे हैं। दूसरी तरफ ये भी देखा जा रहा है कि बीजेपी की गवर्नमेंट में कई घरों पे बुलडोजर भी चलाया जा रहा है।
अच्छा, एक बात बताओ कि जब आप अपराध करेंगे, जब आप ऐसी अपराध में आप शामिल हो जाएं जिसका जिसका नतीजा ये हो कि समाज में बिखराव आए, जी ऐसे मुद्दे पे आप सडनली आके रोड पे निकल जाएंगे, रोड को आप बंद कर देंगे, दुकानों में तोड़फोड़ करेंगे, लोगों को हिंसात्मक लोगों के साथ कार्रवाई करेंगे, तो सरकार का की एक नीति होती है राज्य स्तरीय। सेंट्रल गवर्नमेंट तो हर राज्य को दिशा निर्देश ही दे सकती है, लेकिन कुछ रूल एंड रेगुलेशन तो राज्य स्थापित करते हैं और उस राज्य के अकॉर्डिंग ही वो कार्रवाई होती, चाहे वो बीजेपी शासित राज्य हो, चाहे वो कांग्रेस शासित राज्य हो। मैं छत्तीसगढ़ राजस्थान की तुलना नहीं करना चाहूँगा, लेकिन कार्रवाई हर जगह होती है और कहीं भी धर्म देख के कार्रवाई नहीं होती।
लेकिन आरोप तो यही है ना कि धर्म देख के कार्रवाई हो रही है, कोर्ट की अवमानना हो रही है।
यही तो यही यही तो हमें ख़त्म करनी है कि धर्म देख के कार्रवाई नहीं होती है। और बीजेपी का मूल मंत्र है सबका साथ, विकास, विश्वास। और प्रधानमंत्री ने जब लाल किले के प्राचीर से सबकी प्रयास की बात करी तो उसके बाद तो चार चांद लग जाता है। ये विपक्ष और जो दूसरे दल हैं रीजनल, ये उन्होंने हमेशा से, क्योंकि तुष्टिकरण की प्रकाष्ठा का उनका जो केंद्र बिंदु रहा है वो अल्पसंख्यक वर्ग का सबसे बड़ा समुदाय मुस्लिम वर्ग रहा है, उनको हमेशा से डराते रहे। अस्सी से अस्सी से पहले कहते थे कि जनसंघ आएगी तो आपको यहाँ से पाकिस्तान भेज दिया जाएगा, उसके बाद अस्सी के बाद भाजपा आएगी तो आपको पाकिस्तान और बांग्लादेश भेज दिया जाएगा, फिर आपको RSS से शुरू से डराते रहे कि वो अगर उनकी पावर और सत्ता आ जाएगी तो आपको हिंदुस्तान में रहने नहीं दिया जाएगा। मैं उन लोगों से पूछता हूं कि एक आदमी, एक मुसलमान का नाम बता दीजिए जो पिछले आठ साल में सरकार आई है और उसको पाकिस्तान और बांग्लादेश भेज दिया जाए।
ये जहन में तो बैठाया जा रहा है मुसलमानों के कि बीजेपी ने आपको सेपरेट किया है, शोषित किया है, आपको इकोनॉमिकली सोशली आपको बहुत आ, मतलब नीचे ले जाके गिरा दिया।
ये, ये अगर बीजेपी ने हमें किसी तरीके से मुस्लिम वर्ग के ऊपर दबाव बनाया होता या उन्हें परेशान किया होता तो एक एक शहर के आंकड़े हैं, मुरादाबाद से लेके सहारनपुर, मेरठ, गाज़ियाबाद और तमाम बिजनौर से लेके लखनऊ और महाराजगंज तक, जहाँ पे प्रधानमंत्री आवास योजना के तहत अगर घर बांटे गए हर शहर में तो वहाँ पे 20 से 22 फीसदी मुस्लिम वर्ग की आबादी को भी जो उस उस कैटेगरी में फिट बैठते थे उन्हें दिया गया। उज्ज्वला योजना के तहत अगर गैस का कनेक्शन दिया गया तो कोई धर्म और जाति नहीं देखी। जनधन योजना के तहत खाता खोला गया तो कोई जाति और धर्म नहीं देखी गई, हमेशा से सबको साथ लेके चले गए। ये विपक्ष के लोगों ने एक बहुत बड़ा खेल खेलते हैं जो लोगों को हिंदुस्तान में समझ में आ चुकी है और मुझे लगता है कि अब उनके पास किसी तरह का कोई इशू नहीं रह गया है और वो विलुप्त होने के कागार पे हैं। अपनों, अपने को बचाएं। भारतीय जनता पार्टी परफेक्ट तरीके से पूरे हिंदुस्तान के 135 करोड़ को एक आंख से भी वो एक ही तरह से देखती, दूसरे आंखों से भी एक ही तरह से देखते हुए काम कर रही है। उसका जो पैगाम है और उसका जो मैसेज है वो अंतिम छोर पर खड़े हुए व्यक्ति तक पहुँचना जो वो पहुँच रही है।
अंतिम सवाल नूपुर शर्मा से, उनके बयान के बाद में देश में कई घटनाएं हुई, आप उदयपुर की घटना ले लें या फिर महाराष्ट्र में हुई, और उसके लिए जिम्मेदार उनको ठहरा दिया गया, आप कैसे देखते हैं इसको?
देखिए, ये जो पूरी की पूरी जो सवाल है, इस सवाल पे भारतीय जनता पार्टी का मैसेज आ गया था। भारतीय जनता पार्टी ने जो सबको साथ लेके चलने की बात करती है, उसने इस तरह के कृत्य पे एक कार्रवाई करी है। इसके अलावा मैं इस पे किसी तरह की कोई कोई टिप्पणी नहीं कर सकता हूं।
गिरफ्तारी गिरफ्तारी की लगातार मांग, गिरफ्तारी
मैंने आपना आपने मुझसे दो सवाल कहे थे, आपने दस सवाल पूछे। मैं मेरे मैं मैं डेली कैमरा फेस करता हूं, माइक फेस करता हूं, आप जैसे ज़हीन पत्रकार को फेस करता हूं।
गिरफ्तारी
आपका सवाल कंप्लीट हो गया, अब इसके अलावा कुछ नहीं बोलूँगा।
खैर, आप बने रहिए, ऐसे ही स्टोरी से हम आपको बाखबर कराते रहेंगे। ऐसे ही आ, कोई भी अपडेट हो देश विदेश से जुड़ी हर खबरें आप तक पहुंचाते रहेंगे।